तो friends जैसा कि आप सभी लोग को पता है कि अभी lockdown चल ला है तो जिस वज़े से क्या हो रहा है कि वीडियो बनाने में जो भी जरूरी सामाने वो सब अभी नहीं मिल पा रहा है क्योंकि friends सारी दुकाने बन चल ली है जिस वज़े से वीडियो को बनाने में अभी काफी तो friends इस वीडियो में मैंने जो इलेक्ट्रिक बल्ब होता है उसकी और जो स्मार्टफोन होता है उन दोनों की मदद से मैंने एक स्मार्टफोन प्रोजेक्टर बनाया है जैसा कि आप सिनेमा हॉल में देखते हो कि परदे पर जो है वीडियो चलता है तो उसी तरीके से यह भी वर करेगा लेकिन friends इसमें पीछे स्मार्टफोन लगाओगा और आगे लेक्रिक बल्ब लगी होगी तो चले friends अभी वीडियो को सुरू करते हैं और देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं तो हेलो दोस्तों मैं हो सुभम और आप देख रहे हैं MR कूल एक्सपरिमेंट तो च उसकी चोड़ाई वह 6.5 इंच लगवग है तो friends यहाँ पर हमें इस तरीके बल्ब ले लेना है तो यह जो 10 वाट का बल्ब होता है उससे मैंने लिया है और friends इसके जो उपर वाला इससा है उसे हमें किसी ठोस चीज की मदद से ठोक करके जैसे की पेचकास हुआ तो उसकी अंदर का मेटरी ले उससे पूरा बाहर निकाल देना है तो friends अगर आपको यह चीज करने नहीं आ रहा है तो आप YouTube पर बहुत सारी वीडियो आप उसको देखके इससे कर सकते हो तो अभी friends इसको कलेने बाद हमको क्या करना है कि इस तरीके रांगा ले लेना है और रांगे स हम इससे बल्ब के चारो तरफ इस तरीके से एक साचे की तरफ बना लेते है तो friends यहाँ पर हमको एक बल्ब का एक साचा मिल जाता है तो यहाँ पर आप देख सकते हो यह कुछ रांगे को हमने इस तरीके से बना लिया है तो friends हमको क्या करना है जो MDF का यह वाला हिससा हमने यह पर हमूद सबस्arbeiten के लिए उपयूग मिलें तो इसको बना लेने के बाद हम इसे पैंसिल की मदद से अंदर के साइड में निशान लगा लेते हैं तो अभी इस तरीके से ङहाना बन जाएगा तू यहां पर हमारा बन गया हसे हैं तो यहां पर आप देख सकते हो हमने पैंसिल से मारका इस तरीकेस लगा लिया है तो यहां पर हमें बल्ब के आकार का निसान मिल गया है तो फ्रेंड्स हम क्या करते है इसको म कट करके निकाल देते हैं अगर आपके पास यह मसीन नहीं है तो आप MDF को थोड़ी देर के लिए देना जिसे की MDF मुलाएं हो जाएगा और जो थर्मा कुल काटने वाला जो बलेड होता है उसकी मदद से भी आप इसे काट सकते हो तो अभी फ्रेंड्स हम क्या करेंगे रेती की मदद से यहां पर थोड़ा जगा बना लेते हैं ताकि हमारा बल्ब आसानी से अर्जिस्ट ह जा रहा है तो फ्रेंड्स इसको भीतर के साइड में हम ग्लूगान इस्टिक की मदद से इसे चिपका लेते हैं तो यहां पर आप देख सकते हो इसे हमने अंदर के साइड से बिल्कुल अच्छे से चिपका लिया है और इसको वापस यहां पर इस जगह पर लगा कर हम इसे चिपका देंगे तो यहां पर फ्रेंड्स मैं इसे लगा दे रहा हूं और इसे हमें अच्छे से चारो तरफ से चिपका देना है जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो तो हमने इसे अच्छे से चारो और से चिपका दिया है और फ्रेंड्स इसको कंप्लेट करने बाद य लिखत एप्स Walker लेलिया और यहाँ पे 4 इंच और तीन इंच को एप एस तरीके का एक ठूकड़ा बना लिया तो इसके और नशों गー के दोनों तरफ इस तरीके से चिपका देना है तो यहाँ पर मैं इसे चिपका दे रहा हूँ और इसके बाद फ्रेंड्स जो हमने इसका ये वाला इससा बनाया था इसको हमें इसके नीचे रखके कुछ इस तरीके से चिपका देना है तो यहाँ पर मैं इसे चिपका दे रहा ह तो भी फ्रेंट्स ये अच्छे से चिपक जाने के बाद ये कुछ इस तरीके के दिखेगा तो इसको हमको क्या करना है फ्रेंट्स हमें इसको बॉक्स में रख देना हां और यहां पर हमको एक चीज दियान देना है कि यह अंदर इस तरीके से आगे पीछे स्लाइड होना चाहिए तो अभी फ्रेंट्स इसके बाद हम यहां पर अपने मुबाइल का एक जो बैक कवर होता है उसे ले ले लेंगे और यहां पर हमें इसके इस जगह पर लगाना है ध्यान देना है फ्रेंट्स यह बल्व के बिल्कुल ठीक सामने क्यों होना चाहिए तो फ्रेंड इसे हम अच्छे से सेट कर लेने के बाद इसे यहां से निकाल देंगे तो यहां पर अब देख सकतक है हUI निकाल दिया और फ्रेंड इसको हम इस कवर को वहां पर टिकाने के लिए मैं यहां पर नीचे के साइड में एक MDF का टुकड़ा इस तरीके से यहाँ पर चिपका दूँगा तो यहाँ पर फ्रेंट्स मैं इसे फैवे कोई की मदद से चिपका दे रहा हूं तो इसको उमको फ्रेंट्स काफी ज्यादा मजबूद बनाने जरूरी है क्योंकि फ्रेंट्स इसे पर मोबाइल टीकेगा तो इसको उपर नीचे से मैंने चिपका लिए अच्छे से तो फ्रेंट्स इस कवर को हमें इसके उपर रख देने के बाद हम यहाँ पर उपर से एक और टुकड़ा MDF का लगा लेते हैं तो फ्रेंट्स हमको ध्यान देना है हमें इसे थोड़ा सा भी डीला नहीं लगाना हमें इसे अच्छे से लगाना है ताकि जो हमारा जो मुबाइल है वो इसके अंदर आसानी से अर्जेस्ट हो जाए बिल्कुल टाइटली अर्जेस्ट हो तो यहाँ पर आप देख सकतो हमने मुबाइल को इसके अंदर अर्जेस्ट कर दिया है और फ्रेंट्स यहाँ पर आप दे पीशेज का लिए और यहां पे हमने आगे के साइड में इसे अगल-बगल दोणों साइड में इसे चिपका देना है तो यहां पे आप देख सकते हो हमने दोनों साइड इसे चिपका दिया है अच्छे से तो अभी अब मैं फ्रेंट्स अगर मोबाइल को इसके बीतर लगाता हूं इस तरीके से और इसे मैं रखता हूं तो यहां पर आप देख सकते हो यह हमारा जो मोबाइल इस्टेंड अच्छे से वर कर रहा है यह गिर नहीं रहा तो इसका बैलेंस बिल्कुल ठीक ह हो चुका है तो फ्रेंट्स हमको इसको बॉक्स के अंदर रख देना है तो इस तरीके से मैं पर बॉक्स के अंदर रख दे रहा हूं और फ्रेंट्स यहां पर पीछे के साइड में खोल करना है तो यहां पर फ्रेंट्स में एक होल कर दे रहा हूं लगबग एक इंच जितना और इसके बाद फ्रेंड्स जो एक इंच वाले जो प्लास्टिक की पाइप होती है यह हमे ले लेनी है और इसको फ्रेंड्स यह आपको है प्रोकस का काम करेगा तो जैसे कि जब हम इस प्रोजेक्टर को चलाएंगे दिवाल पर चितर दिखेगी तो चितर कभी कबार साफ नहीं दिखती है तो इसकी मदद से हम मोबाइल को आगे पीछे करके चितर को साफ कर सकते हैं तो ये फ्रेंड्स हमारे जो फोकस होता है उसको ठीक करने काम करेगा तो इस काइब को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने बॉक्स के आकार का एक MDF का टुकड़ा काट लिया है और इसके चारो तरफ से हमने भीतर के साइड में MDF को कट करके कुछ इस तरीके से लगा दिया है यहाँ पर आप देख सकते हो MDF को हमने अंदर के साइड से कुछ इस तरीके से लगा दिया है यहाँ पर आपको ध्यान देना है MDF थोड़ा बाहर के और जुकी होनी चाहिए कुछ इस तरीके से जिससे कि यह जो हमने जो बॉक्स बनाए उसकी बीतर के दीवार को चारो तरफ से टाइटली अच्छे से पकड़ लिए कैप तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने कुछ बाहर के और जुका करके सभी तरफ से इस तरीके से बीतर के साइड में MDF को लगा दिया है और यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने थोड़ा सा आगे चैनल को जोटे का च्छ तो आप उसकी मतर्स से भी असानीं से बना सकते हो तो अज़ी हम क्या करेंगे बल्ब के अंदर पूरा बल्ब को पानी बहें तो आप उससे लिलो गया तो और भीज़ादा अच्छा है तो यहां पर आपको आगे कारने गया सब्के आऑब हमने एक वीडियो को मोबाइल में यहां पर चालू कर दिया है और इसको हमको मोबाइल को उल्टा करके रखना है इसका ऑटो रोटेशन जो ता है उसको आफ करके क्योंकि अगर वीडियो उल्टा चलेगी तो हमारा जो सामने प्रतिबीम में वह सीधा दिखेगा और अगर हम वीडियो को सीधा चलाते है तो जो हमारा सामने प्रतिबीम बनेगा वह उल्टा बनेगा तो इसलिए हमें आटो रोटेशन को आफ करके यहां पर हम वीडियो को उल्टा करके चला देते हैं तो इसके लिए आप फ्रेंट्स वीलसी प्लेयर डाउनलोड कर सकते हो क्योंकि MX करेंगो यह वर्क नहीं करेगा तो भिचले फ्रेंट्स हम इसकी टेस्टेंग करके देखते हैं तो यहां पर देख सकते हो यह बिल्कुल भी फेक वीडियो नहीं है इसलिए मैं आपको भी दिखाया वो करती हो तो फ्रेंट्स इसकी वजह यह होगा हसे थोढ़ा दोंदला अगर आप उसे लगा दोगे तो यह जो अगल बगल का side जो blur दिखा है वो blur नहीं दिखेगा वीडियो quality थोड़ी अच्छी दिखाई देगी तो friends आप इसे as a project बना सकते हो आप इसे अपने personal use के लिए नहीं लेगन friends अगर आप इसे project की तरफ बनाना चाते हो तो आप इसे बना सकते हो बहुत ही अच्छा project है आप इसे लोगों को दिखाने के लिए बना सकते हो तो friends I hope कि आप लोग वीडियो जरूर से अच्छी लगे हो कि वीडियो कर अच्छी लगे हो तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को सेर करना मत बुलना तो फिर मिलता हूं नेक वीडियो में तब तक के लिए जाहें जय बारत